गुड मुनिंग स्टुडेंट्स कैसे आप लोग सभी लोग सभी लोग सभी होंगे और जितनी हमने अभी तक वीडियो अपलोड किये हैं वो सारी वीडियो आप लोगों ने ध्यान से पढ़ी होगी वो समझे की कोशिस की होगी चलिए आज स्टार्ट करते हैं एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्ण टॉपिक है जो की BCA में या किसी भी CSIT में पूछा जाता है मैंने इसको बहुत में त्यार किया हुआ है इसका नाम क्या है यहांसे यह कैंशन मैंने आपको बताया था एक सट्रक्शन और एक क्यून मैंद्री्थ ऊंड़े हैं के लिए धां से देना है इस में क्या लिए मैं से Protected that will be done till now was static memory allocation the memory allocation that will be done till now was static memory allocation मैं दो बार पर चुका हूँ इसका मेनिक है अभी तक हमने जितनी भी memory allocation की concept पढ़े हैं वो सब कैसे हैं static memory allocation के हैं चाहे हमने कभी int का use किया हो चाहे हमने memory बनाई हो array की through memory बनाई है वो सब कैसे होती है static तो कभी पेपर में static memory की बारे में कुछ लिखने को बोला जाए तो आप कोई भी अभी तक के जितनी array बताई थी ना कोई simple सा example उठाकर उस वाँ पर लगा कर explain कर सकते हैं क्योंकि अभी तक हमने जितना बढ़ा वो स्टेटिक मेमोरी पर discussion किया था आज हम गया हमाई सामने कैसा discussion है dynamic का तो क्या कह रहा है धान दीजे वी दिखा है वी यूज डैनेमिक दिखा है वी यूज डैनेमिक यूज ऑन नीट सौफ़वेर अपने सौफ़वेर के नीट के according हम डैनेमिक कंसेप्ट का यूज करते हैं ठीक है इन इस कंसेप्ट वी रीट सम functions इस concept के हम लोग अंतरगर्थ हम लोग कहते हैं कि जो functions पढ़ते हैं वो functions नीचे दे गए हैं सबसे पहले आता है memory को allocate करने का तो memory को allocate करने का function है वो आपके सामने है malloc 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 function है this function is used to allocate memory dynamically it is used number of bytes तहां रखना कि हमारे पास function है memory को allocate करने के एक है मेरे पास malloc और दूसरा है kelloc जो मैंने जस्ट नीचे लिखा हुआ है दूनों का काम सेम है memory को allocate करना यानि की dynamic memory को allocate करना लेकिन पहला क्या malloc function है वो number of bytes को allocate करता है इसका जो format क्या है आपके पास कोई भी PTR नाम का pointer होगा चाहें P ले लिजे कोई भी name ले सकते है उसके बाद में एक कोज़ा sign लगाएंगे कोई भी data type हो सकता है int हो सकता है उसके वागे space देंगे उसके बाद हम लोग एक लगाएंगे जो नोटेशन है pointer का उसके बाद मैलोग लिखेंगे मैलोग उसके फंक्शन के स्टार्टिंग करेंगे करेंगे और function को बंद करेंगे end of line लगाएंगे यह format किसका है यह पूरप format है हमारा मैलोग का काम करने का तरीका टिक सेम तो सेम कैलोग की बात करते हैं this function is used to allocate memory dynamically also but it use multiple block of memory यहां ध्यान रखना यह multiple block of memory का यूज़ करता है टिक सेम लिखा हुआ है एक PTR लिखते हैं एक data type लिखेंगे ST का sign लगाएंगे कैलोग लिखेंगे और number of block का यूज़ करेंगे और हर block का अपना एक size count करवाएंगे लिखा हुआ है size और अंदर देंगे data type ठीक है उसके एंड of line से बंद करतेंगे इम मेरे पास दो function दो format है ठीक है ठीक है 32 बोलने मजबूरी है जहां दीजे उसके बाद आता reallocate कभी कवार ऐसा होता है कि हम software बना रहे है उस software बनाते समय कभी कवार हमें नीट पर जाती है कि अपने जो memory है उसको माल बने माल लीजिए आपने कोई array लिया उसका size आपने 5 ले रखा है और वो काम करते समय software develop करते समय आपको अचानक ध्यान आया कि इसके size को 5 ना लेकर है उसके size को हमें 10 लेना था तो अपनी program में या तो एक अंतर पर उपर चले जाए उसका size को reallocate कर अगर अगर बार बार ऐसे नीड आती है तो हम क्या करते हैं तो महाँ पर reallocate नाम के function का use कर लेते हैं जो कि हमारी memory को जस्ट नीचे ही reallocate कर देता है पुराने size को नए size में कैसे करते हैं देखिए दिखाए reallocate reallocate function किस लीज़ होता है this function is used to reallocate memory which is allocated by the malloc and calloc आपने malloc and calloc का use करके जो memory का allocation किया है उस memory को reallocate करने के use किया सकता है दिखाए its own software need to developing time अपने software को developing time में इसका हम use करते हैं कैसे करेंगे देखिए इस आप को करना है PTA use करना है और bracket start करना है data type बगना है space देना है star का इस करना है bracket बंद करना है realloc function लिखना है उसके bracket start करना है PTA लिखना है और comma लागा new size को लिख देना है मैं कह रहाँ new size को लिख देना है function बंद करके end of line लगाना है एक ओर function है उसका नाम है free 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 जब हम लोग अपने program को बना लेंगे अपने software को develop कर लेंगे कोई event develop कर लेंगे तो अपनी memory को free करना पर लेगा अगर free नहीं करेंगे तो memory उतनी use होती रहेगी और एक समय आता है कि आपकी memory अधिक दिखाता है यह problem कहां आपने देख मिलती है जब आपको mobile use करते हैं और mobile use करने पर खुब सारी चीज़ें जो हम लोग उसमें download कर लेते हैं करते जाते हैं करते जाते हैं जब वह memory memory हमारा slow हो जाता है तो हम लोग क्या करते हैं उसको हम लोग phone manager में जाकर उसकी cash जो आपकी cash files होती है जो आपकी reuse ना करने वाली जो files होती है उसको आपके रहते हैं delete कर देते हैं delete करने के लिए आप एक process चलाते हैं और process चलने के बाद में आपको देखते हैं कि कुछ files जो ती जो थी वहां से गाया भजाती है खतम हो जाती है और आपका size बढ़ जाता है जो आपका storing size है वह बढ़ जाता है और आपका mobile जो है smoothly जाने लगता है यह सारे concept जो है यह dynamic memory allocation से through develop के जाते हैं ठीक है thank you